दोस्तों, यदि आपको भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में self registration करते टाइम invalid OTP की समस्या आ रही है तो आज की इस वीडियो को शुरू से अंत तक वॉच करना, क्योंकि अब इस प्रॉब्लम को फिक्स कर दिया गया है। अब आप pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट से self registration कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी तरीके आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में pm kisan की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्ट इस वेबसाइट में आ सकते हैं। इसके बाद आप नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा new farmer registration का। आप एक बार इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं एक न्यू पेज आप सभी के सामने ओपन होकर आएगा। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे new farmer registration form. यहाँ पे आपको कुछ बेसिक डिटेल फिलअप करनी है, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे आप रूरल एरिया से हैं या फिर अर्बन एरिया से। एंड इसके बाद में आपको यहाँ पे आपका आधार नंबर इंटर कर लेना है। इसके बाद आप एक मोबाइल नंबर इंटर करेंगे, स्टेट का सिलेक्शन आपको यहाँ से कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे एक कैप्चा दिया जाता है, आप captcha same to same fill up करेंगे एंड गेट OTP वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पे एक OTP सेंड किया जाएगा जिसे आप यहाँ पे फिलअप करेंगे एंड सबमिट वाले ऑप्शन पे आप एक बार क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके आधार से रजिस्टर मोबाइल नंबर पे अगेन एक OTP सेंड किया जाएगा जिसे आपको यहाँ पे फिलअप करना है एंड वेरीफाई आधार OTP वाले ऑप्शन पे एक बार आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे new farmer self registration का फॉर्म यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो चलिए अब बात करते हैं आपको ये फॉर्म किस प्रकार फिलअप करना है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपकी कुछ जानकारी यहाँ पे आपके आधार कार्ड के हिसाब से ले ली जाती है, जिसमें सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपका स्टेट यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहेगा। एंड इसके बाद में आपको ब्लैंक वाले ऑप्शन को फिलअप करना है, जिसमें सबसे पहले आप अपने डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करेंगे, सब डिवीजन का सिलेक्शन आपको कर लेना है एंड इसके बाद में आपको ब्लॉक का सिलेक्शन करना है एंड इसी प्रकार लास्ट में आपको विलेज का सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद आपका नेम जेंडर यहाँ पे ऑटोमेटिक ले लिया जाएगा। इसके बाद में आपको आपके कैटेगरी का सिलेक्शन यहाँ से कर लेना है एंड इसके बाद में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे फार्मर टाइप का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यदि आप स्मॉल फार्मर हैं तो आप पहला वाला ऑप्शन टाइप करेंगे, अन्यथा आपको सेकंड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। एंड इसके बाद में आईडी टाइप में यहाँ पे आपको आधार कार्ड सिलेक्ट ऑटोमेटिक रहेगा। इसके बाद Aadhaar number, mobile number and address आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद में यहाँ पे आपको एक ब्लैंक डिटेल फिलअप करनी होती है, जिसमें आप देख पा रहे होंगे लैंड रजिस्ट्रेशन आईडी, आप अपनी लैंड की रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन है राशन कार्ड नंबर, आप अपना राशन कार्ड नंबर यहाँ पे इंटर कर दीजिएगा। इसके बाद में date of birth automatic select रहेगी। यहाँ पे आपको पूछा जाता है are you accept for PM Kisan Maandhan Yojana, तो दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। आपको सिंपल तरीके से येस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप जैसे ही नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं आपको यहाँ पे लैंड की डिटेल इंटर करनी होती है, जिसमें सबसे पहले आपको पूछा जाएगा यदि आप अपने ज़मीन के अकेले मालिक हैं तो आप सिंगल पे क्लिक करेंगे। यदि आपके ज़मीन में हिस्सेदारी है तो आप जॉइंट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप एक बार ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कुछ और ऑप्शन यहाँ पे ओपन होके आ जाएंगे जिनको आपको फिलअप कर लेना होता है। इसमें सबसे पहले आप यहाँ पे सर्वे खाता नंबर, यानी दोस्तों आप अपनी लैंड की खाता नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे। एंड इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन है खसरा नंबर, आप अपनी ज़मीन का जो भी खसरा नंबर होता है इंटर करेंगे।
एरिया इन हेक्टेयर में आपको यहाँ पे डाल देनी है। इसके बाद में आपको लैंड ट्रांसफ़र स्टेटस यहाँ पे यानी 2019 के पहले का है या फिर उसके बाद का है, आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में आपको लैंड ट्रांसफ़र डिटेल इंटर करनी होती है, जिसके लिए आप एक बार यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रीजन देखने को मिल जाते हैं। आप कोई भी एक रीजन यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद में जो अगला ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है लैंड विजिटिंग डेट, आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है पट आर एफ ए नंबर। तो आपको यहाँ पे यदि आपके पास आर एफ ए नंबर है तो येस पे क्लिक करेंगे, अन्यथा नो पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपको आपकी ज़मीन की डिटेल यहाँ पे अपलोड करनी होती है, जिसमें सबसे पहले आप अपनी ज़मीन के कागज़ यहाँ पे अपलोड करेंगे, जिसके लिए आप एक बार चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। एंड इसी प्रकार आपको यहाँ पे आपका आधार कार्ड भी अपलोड कर लेना है। एंड इसके बाद आप सेव वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन का स्टेटस चेक करने के लिए आपको फिर से होम पेज पे आ जाना है।
एंड यहाँ
यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा state of self registration farmer. आप एक बार इस पर क्लिक करोगे, जैसे इस पर क्लिक करोगे एक न्यू पेज आप सभी के सामने ओपन होकर आ जाएगा, status of self registration farmer. आपको सबसे पहले आपका आधार कार्ड नंबर यहाँ पे इंटर कर लेना है। इसके बाद कैप्चा आपको दिया जाएगा, आप same to same fill up करेंगे एंड सर्च वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके रजिस्ट्रेशन का जो भी स्टेटस होगा आपके सामने शो हो जाएगा। तो दोस्तों आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को ऑल पे सेट करना ना भूलें। तो हम मिलते हैं आपको फिर से किसी नए वीडियो के साथ में।